Hello friends, welcome to my channel home science. Friends देखिए, आज मैं आपके लिए कितना सुंदर baby cap लेके आई हूँ। इस कैप को मैंने बनाया है बची हुई ऊन से, जो मेरे पास बची हुई ऊन थी उससे बनाया है। बहुत ही प्यारा सा कैप है ये। इसे आप बच्चों के लिए भी बना सकती हैं और बड़ों के लिए भी। तो हम जो मेरा साइज है ये एक से दो साल तक के बच्चे के लिए है। ये कैप दो साल तक के बच्चे के लिए बिल्कुल ठीक बन करके आएगा, ठीक से आएगा। और देखिए इसमें जो ऊन लगी होगी साठ से सत्तर अस्सी ग्राम तक ऊन लगी है, क्योंकि इसका जो डिज़ाइन है इसमें भी ऊन अधिक लगी है और इसमें जो चोटी है इसमें भी। तो देखिए इस पैटर्न को बनाना हम शुरू करते हैं। वीडियो को एंड तक देखें और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ अभी लाइक कर दें। वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, हम इसके पहले फंदे डाल लेते हैं और इसके लिए हमारे पास ये तीन कलर की ऊन है। ये छोटे छोटे गोले हैं, ये अधिक है लेकिन इतनी इसमें लगेगी नहीं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, देखिए नौ नंबर की सिलाइयाँ हैं, ये नौ नंबर की सिलाई लेंगे हम और इस पर हम फंदे डालेंगे। देखिए फंदे हमें इसके लिए किस तरह से डालने हैं। देखिए सिंगल ऊन ली है और हम इस तरह से एक इसका यहाँ पर एक फंदा बना लेंगे और इसके बाद में सिंगल धागे से ही हमें फंदे डालने हैं। देखिए इस तरह से डालेंगे। तो इस तरह से डालते हुए हमें यहाँ पर डालने हैं 105 फंदे। और देखिए 105 फंदे पड़ने के बाद में देखिए जो पहली सिलाई है इसको हम इस तरह से बुनेंगे। पहली सिलाई उल्टी बुनेंगे। और दूसरी सिलाई देखिए सीधी बुनेंगे। फिर तीसरी सिलाई फिर से उल्टी बुनेंगे। तो इसी तरह से आपको बुनते हुए सात सिलाइयाँ कंप्लीट करनी है।
देखिए सात सिलाइयाँ हमारी कंप्लीट हो गई हैं। अब देखिए आते हैं अब उल्टी तरफ़ से, यानी कि ये सीधे फंदे दिख रहे हैं आठवीं सिलाई पर। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, सारे फंदों को उतार देना है। दो फंदे एक साथ लेंगे, दो का एक कर देंगे, फिर इस फंदे को इस पर करेंगे, फिर से लेंगे। ये आपको ध्यान रखना है कि फंदे टाइट ना हो, थोड़ा सा लूज ही उतारना है, अधिक टाइट ना करें। देखिए इस तरह से होना चाहिए। सारे फंदों को उतार दें और देखिए इस तरह से उतारने के बाद में जब आप इसको देखिए इस तरह से हमने इसको उतारा है और जब आप इसको खींचेंगे तो ये देखिए इस तरह से कुछ डोरी सी बन जाएगी। इसके बाद में देखिए इन तीनों जो डोरी बनाई है इनको हमें क्या करना है, तीनों पट्टियों को एक साथ सिल देना है। और देखिए यहाँ पर एक साथ सिलने के बाद में देखिए ये देखिए उल्टी तरफ़ से जो सीधी बुनाई है वो हमारी अंदर की साइड रहेगी, देखिए, और जो उल्टी बुनाई है वो ऊपर की तरफ़ रहेगी। तो देखिए अब हमें क्या करना है, इनको बिल्कुल चोटी की तरह ही गूंथना, जिस तरह से एक देखिए इसको ले जाएँगे, फिर हम इसको ले जाएँगे। देखिए यहाँ पर भी हम इन तीनों पट्टियों को सिल देते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स दोनों साइड में हमने यहाँ पर सिलाई कर ली है, इस साइड में भी और इस साइड में भी। तो हम क्या करेंगे, देखिए जो पट्टी है हमारी इस तरह से हम इसको पकड़ेंगे। शुरुआत हमने यहाँ से की थी तो हम यहीं से इसमें फंदे भरना शुरू करेंगे। तो देखिए फंदे में किस तरह से उठाने हैं, देखिए यहाँ से हम फंदे भरना शुरू करेंगे।
यहाँ पर देखिए ऊन को जोड़ लेंगे और फिर इसके बाद में हम यहाँ से फंदों को भरना शुरू करेंगे। इस तरह से हम जो पट्टी है इसमें फंदे भर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ से यहाँ तक ये हमारे टोटल 103 फंदे, ये देखिए हमने यहाँ ये उठा लिए हैं। 103 फंदे हमारे पास हो गए हैं। अब हम क्या करेंगे, अब हम इन फंदों की बुनाई करेंगे। देखिए हम यहाँ पर आप चाहें तो नौ नंबर की सिलाई से बुन सकते हैं, चाहे तो दस नंबर की सिलाई से ही बुन सकते हैं। तो हम यहाँ पर बुनेंगे दस नंबर की सिलाई से। दस नंबर की सिलाई से बुनते हुए हम यहाँ पर पाँच सिलाइयाँ, देखिए उल्टी तरफ से है, पाँच सिलाइयाँ बुन लेते हैं। पाँच सिलाइयाँ नहीं, हम यहाँ पर बुनते हैं सात सिलाइयाँ, क्योंकि जो हम यहाँ पर डालेंगे लीव वाली डिज़ाइन, तो हम यहाँ पर सात सिलाइयाँ बुन लेते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, हमने टोटल यहाँ पर ये हमारी आठ सिलाइयाँ हो गई हैं, जिस सीधी सिलाई हमने फंदे भरे थे और उसके बाद में सात सिलाइयाँ और बना ली। अब देखिए इसके बाद में हम डिज़ाइन बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको यहाँ पर बता दूँ, जैसे कि हमने यहाँ पर ये 103 फंदे टोटल जो हमारे पास हैं वो हमने पैटर्न के हिसाब से रखे हैं और साइज के हिसाब से। अगर आप यहाँ पर ये फंदे भर रही हैं तो आपके अगर दो चार फंदे अधिक भर जाएं आपको लग रहा है दो चार फंदे अधिक हो गए तो आप उल्टी सिलाई में जगह जगह पर घटा दें, या अगर दो चार फंदे कम है तो जगह जगह पर बढ़ा लें। तो देखिए हमने यहाँ पर जो पैटर्न बनाएँगे लीफ वाला, तो उसके हिसाब से हमने यहाँ पर फंदे रखे हैं एट के मल्टीपल प्लस सेवन करके, उसी हिसाब से हमारे ये फंदे हैं। तो देखिए यहाँ पर हम सात फंदे बना लेते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। अब देखिए आठवें फंदे पर हमें डिज़ाइन बनाना है, तो हम जो दूसरा धागा है इसको लगा लेंगे यहाँ पर। देखिए हमने जो पीला कलर है इस धागे से हम डिज़ाइन को बनाएँगे यहाँ पर। तो देखिए सात फंदे बुनने के बाद में ये जो आठवां फंदा होगा उस पर हम पत्ती बनाएँगे। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः फंदे, तीन, चार, पाँच, छः, छठे फंदे में यहाँ पर सिलाई को डालेंगे और यहाँ पर हम एक फंदा बनाएँगे। फंदा थोड़ा लूज ही लेना है और उसके बाद में पांचवें फंदे पर डालेंगे सिलाई को, तो यहाँ से भी हमें एक फंदा बनाना है। चौथे फंदे पर भी डालेंगे सिलाई को और यहाँ से भी हमें एक फंदा बनाना है। फिर तीसरे फंदे पर भी डालेंगे, यहाँ से भी हमें एक फंदा बनाना है। दूसरे फंदे पर और देखिए लास्ट में इस वाले फंदे पर भी, और इस फंदे को हम बुन लेंगे। अब देखिए ये वाला जो सबसे पहले फंदा बनाया था तो पहले इसको उतारेंगे, फिर इसके बाद दूसरा वाला फंदा उतार देंगे, इसके बाद में तीसरा वाला फंदा उतार देंगे और इसके बाद में चौथा वाला फंदा भी उतार देंगे, पांचवा और छठा, छह फंदे हैं। इन सारे फंदों को हम इस फंदे के ऊपर से उतार देंगे। देखिए हमारी यहाँ पर ये पत्ती बन गई है और उसके बाद में फिर से हम यहाँ पर सात फंदों को बुनेंगे इस धागे से, एक, दो, तीन, चार फंदे बुन लिए और ये वाला जो धागा है इसको हम इस तरह से लपेट देंगे। पाँच, छ, सात, सातवां फंदा भी बुनेंगे तो यहाँ पर भी इस धागे को हम इस तरह से कर देंगे। देखिए हमारी पत्ती कितनी सुंदर बन करके आई है। आठवें वाले फंदे पर फिर से हम इसी तरह से पत्ती बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छठे फंदे पर सिलाई को डालेंगे और यहाँ से हम एक फंदा बनाएँगे। पांचवें फंदे पर भी, चौथे फंदे पर, लास्ट में इस वाले फंदे को भी बना लेंगे। फिर देखिए जो सबसे पहला वाला फंदा बनाया था, इसको हम इन सभी के ऊपर से उतार देंगे, फिर इसके बाद में इसको उतारेंगे, इसके बाद में इसको उतारेंगे। तो फ्रेंड्स, इसी तरह से आपको पत्तियाँ बना लेनी है। सात फंदे छोड़ करके सात सात फंदों के बाद में पत्तियाँ बना लेते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, ये सीधी सिलाई में सारी पत्तियाँ हमने बना ली हैं। अब हम आते हैं उल्टी तरफ़ से। तो यहाँ पर देखिए, क्योंकि हम दूसरा कलर लगा रहेंगे देखिए, हम इस डिज़ाइन के बाद में जो अगला डिज़ाइन डालेंगे वो ये पिंक कलर की ऊन से डालेंगे। तो ये भी आप कर सकती हैं, आप अलग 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 आप अलग अलग कलर से अगर पत्तियाँ बनाना चाहें तो आप यहीं पर इस ऊन को ख़त्म कर दें, बाँध दें यहाँ पर। या फिर आप इस ऊन को वापस ले जाना चाहती हैं अलग अलग कलर से बनाए तो तो आप यहाँ पर इस ऊन को यहीं पे गांठ लगा दें। नहीं तो आप क्या करना है, किस तरह से वापस ले जाना है। देखिए उल्टी सिलाई पर क्या करेंगे हम, देखिए इस तरह से हम इस तरह से धागे को लपेट देंगे। इस तरह से हम जो पत्ती वाला जो धागा है, ऊन है, उसको हम इस तरह से वापस ले जाएँगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने इसको, ये जो पीला वाला धागा है, इसको मैं वापस करके ले आई हूँ यहाँ तक। अब देखिए इसके बाद में जो क्रीम कलर की जो ऊन से, इससे मैं फिर से आठ सिलाइयाँ बनानी है, फिर उसके बाद में पत्तियाँ डालनी है। अब देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर ये आठ सिलाइयाँ बुन ली हैं। अब हम फिर से डिज़ाइन बनाएँगे। तो देखिए यहाँ पर हम साइड वाला फंदा बिना बुने ही उतार लेंगे और उसके बाद में दो और फंदे बनाएँगे, यानी कि हमने साइड में यहाँ पर तीन फंदे बना लिए। अब देखिए यहाँ पर हमारे ये साइड में सात फंदे थे, तो बीच वाला ये फंदा है और देखिए तीन इस साइड में रह गए, तीन इस साइड में, सात फंदों के बीच में जो फंदा आएगा उस फंदे पर हमें डिजाइन बनानी होगी, यानी कि अब हम इस फंदे पर डिजाइन बनाएँगे। तो हम दूसरा कलर जो है वो लगा लेते हैं। तीन फंदे साइड में छोड़ने के बाद में ये जो चौथा फंदा आएगा उस पर हम डिजाइन बनाएँगे। तो देखिए उसी तरह से एक दो तीन चार पाँच छः, छठे फंदे पर सिलाई को डालना होगा हमें।
और यहाँ पर हम पत्ती बनाएँगे। तो देखिए पहले छठे फंदे पर डाली, फिर उसके पाँचवें फंदे पर डालेंगे सिलाई को। यहाँ से भी एक फंदा बनाएँगे। इसके बाद में चौथे फंदे पर, तीसरे फंदे पर, दूसरे फंदे पर, फिर उसके बाद में लास्ट में, लास्ट वाले फंदे पर डालेंगे, फिर उसके बाद में इस फंदे को भी बुन लेंगे। इस वाले फंदे को उतारेंगे, फिर इस वाले फंदे को, फिर इस फंदे को, फिर इस, इस फंदे को, फिर इसके बाद भी इस फंदे को, इस फंदे को भी हम उतार देंगे। फिर से अब यहाँ पर सात फंदे बनाएँगे। अब देखिए हमारा ये जो सात फंदे बीच में थे, तीन इस साइड में रहेंगे, तीन इस साइड में। ये देखिए जो बीच वाला फंदा उस पर हमारी डिज़ाइन बनेगी। तो इसी तरह से हम इस सिलाई को भी कंप्लीट कर लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छठे फंदे पर सिलाई को डालेंगे और यहाँ पर भी पत्ती बना लेंगे। तो फ्रेंड्स इसी तरह पत्तियाँ बनाते हुए हम अपनी जो कैप है कंप्लीट करेंगे। जितनी लंबाई रखनी है उतनी लंबाई हम कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स हमने यहाँ पर ये कैप की जो बुनाई है कंप्लीट कर ली है और देखिए हमने कितना बुना है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच बार ये लीफ की जो डिज़ाइन है ये पाँच बार डाली है। पाँच बार ये डिज़ाइन कंप्लीट करने के बाद में हमने क्या किया है फ्रेंड्स, देखिए हमने यहाँ पर ये कैप की जो डिज़ाइन है कंप्लीट कर ली है और देखिए इसमें जो लीफ बनाई है पाँच बार बनाई है, एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब देखिए यहाँ पर ये डिज़ाइन कंप्लीट करने के बाद में अब हमें आगे किस तरह से बुनना है। देखिए यहाँ पर ये डिज़ाइन जब हमने कंप्लीट किया उसके बाद में हमने चार सिलाइयाँ और बना ली हैं और देखिए पांचवी सिलाई जो है सीधी बुनने के बाद में उल्टी तरफ आते हैं। पांचवी सिलाई को कंप्लीट करने के बाद में छठी सिलाई पर आते हैं, देखिए उल्टी तरफ से। तो देखिए इस सिलाई में हमें क्या करना है कि जो सारे फंदे हैं इन फंदों को हमें घटा देना है। तो किस तरह से घटाएंगे, दो फंदे एक साथ लेंगे, तो दो दो कर जो फंदे हैं, दो फंदे एक साथ लेते हुए सारे फंदों को हमें बुनना है ताकि जो फंदे हमारे थोड़े कम हो जाएँ सिलाई करने में, ये फंदे बांधने में थोड़ी सी आसानी हो। तो देखिए इस तरह से दो फंदों का एक एक फंदा करते हुए हम इनको बुनते जाएँगे। तो छठी सिलाई है, लीप बनाने के बाद में इसको इसी तरह से कंप्लीट करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर ये सारे फंदों को दो दो करके एक साथ बुन लिया है। अब देखिए सीधी तरफ़ से आते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमें जो सारे फंदे हैं सीधे बुनने होंगे। और फ्रेंड्स देखिए इसके अलावा भी मैंने जो कैप की डिज़ाइन डाल रखी है तो उसका लिंक वीडियो के ऊपर आ रहा होगा, तो प्लीज़ वो भी आप चेक कर लें। बहुत सुंदर सी डिज़ाइन है कैप की, उसको भी देखना ना भूलें। अब देखिए सीधी सिलाई बनाने के बाद में उल्टी तरफ़ से फिर से हमें फंदे घटाने होंगे। अब देखिए यहाँ पर ये सातवीं सिलाई कंप्लीट हो जाती है। अब देखिए आठवीं सिलाई उल्टी तरफ़ से यहाँ पर भी फिर उसी तरह से हम करेंगे। दो दो फंदे एक साथ लेते हुए सारे फंदों को बुनेंगे। दो फंदे एक साथ बुनेंगे, फिर दो फंदे। तो इससे क्या होगा कि हमारे कुछ यहाँ पर फंदे कम हो जाएँगे, तो हमें यहाँ पर फंदों को बांधने में आसानी होगी। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे यहाँ पर ये फंदे देखिए इतने कम फंदे रह गए हैं। अब देखिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर ये जो धागा है ऊन को थोड़ा लंबा काटेंगे ताकि यहाँ पर ये सिलाई में काम आ जाए। अब देखिए यहाँ पर ये धागा तोड़ने के बाद में हम क्या करेंगे, ये जो ऊन है इसको हम चोटी बनाने के लिए डबल कर लेते हैं इस तरह से। तो हम इसको दस बार करेंगे, धागों को दस धागों करेंगे। तो देखिए तीन कलर का जो कैप है इसमें बनाए तीनों कलर की जो ऊन होगी उसके, उसको हम दस बार इस तरह से रोल कर लेंगे। और देखिए सभी को हम एक जगह पर यहाँ पर बाँध देंगे। ठीक है, बाँध देते हैं यहाँ पर। देखिए यहाँ पर अच्छे से बांधने के बाद में ये जो तीनों कलर के धागे हैं इनको हम अलग अलग कर लेते हैं। इस तरह से इनकी चोटी बना लेंगे, क्योंकि जिस बच्चे के लिए मैं बना रही हूँ उन्होंने स्पेशली बोला है उनकी दादी ने कि बच्चे की कैप में चोटी ज़रूर बनाए, तो मैं उसी हिसाब से मैंने इसमें डिज़ाइन बनाया है। देखिए इस तरह से आप इसको अच्छे से चोटी की तरह गूंथ लें, इस तरह से चोटी बनती है। अब देखिए फ्रेंड्स, हमारी यहाँ पर ये चोटी बन करके कंप्लीट हो गई। जितनी बड़ी, जितनी लंबी चोटी आप रखना चाहे उतनी लंबी रख सकती हैं। देखिए हमने अब छोटी सी ही चोटी बनाई है। और यहाँ पर देखिए जो धागा हमने यहाँ पर ये छोड़ा है इसको हम उसी में डाल लेते हैं उनको। और देखिए जो सारे फंदे हैं इनको हम इस तरह से कर लेंगे, सारे फंदों को सी पर कर लेंगे।
और एक बार करने के बाद में दोबारा भी देखिए चोटी जो है इसको हम इस तरह से रख के और इसमें भी टाँके लगा देते हैं। कस के खींचेंगे इसको और यहाँ से यहाँ तक इसकी सिलाई करेंगे और चोटी को भी यहाँ पे टाँक देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ये सिलाई कंप्लीट करने के बाद में इस कैप को सीधा करते हैं, देखते हैं कैसी बन करके आई है। बहुत ही सुंदर सी कैप बनी है, देखिए। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी कैप कितनी सुंदर बन करके आई है। तो फ्रेंड्स देखिए, मेरा अगर वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लें ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन जो है आप तक सबसे पहले पहुँचे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।